तो यही वो जगह है समस्तीपुर का जहाँ भूत प्रेत का इलाज किया जाता है, जहाँ भूत प्रेत को भगाया जाता है। अगर आप परेशान हैं तो उसको भी यहाँ खत यानी लोग यहाँ पूजा भी करते हैं, मज़ार पर चादर भी चढ़ाते हैं और नट बाबा की भी पूजा।
हाँ हाँ नट बाबा का पूजा होता है हमेशा।
अच्छा क्या सब होता है? जैसे भूत प्रेत किसी को धर लिया, वो आते हैं यहाँ,
हाँ भूत प्रेत धर लीजिए तो सब आते हैं।
और क्या सब होता है?
यहाँ काँटा उटा निकालते हैं सुइया तुइया सुइया तुइया निकालते हैं।
यानी जो भी डैन जोगिन जितने भी जादू टोना सब करते हैं, सबका इलाज होता है, माता जी इलाज करती हैं।
हाँ हाँ झाड़ू टोना हाँ यह माता जी इलाज करते
देखिए दोस्तों, अभी एक ऐसे जगह पर है जहां देखिएगा तो मंदिर भी एक जगह पर है, मज़ार भी है और नट बाबा का भी यहाँ पूजा होता है। देखिए मंदिर देखिएगा तो काली माँ बगल में है, उसके बगल में बिसहर बाबा भी हैं, जहरीले नाग जो है वहाँ पर भी हैं। और इधर देखिएगा तो नट बाबा हैं और इधर देखिएगा तो आपको मज़ार देखने को मिलेगा। दोस्तों एक ही जगह तीनों चीज़ है। मज़ार को दिखाइएगा आप, देखिए वो मज़ार है, लोग आते हैं, अगरबत्ती भी देखिए जला हुआ है कुछ देर पहले। और इधर दिखाइए, देखिए नट बाबा है, यहाँ नट बाबा की भी पूजा होती है। यानी तीनों चीज़ एक जगह। कहते हैं ना कि इधर मज़ार है, मुस्लिम लोग जो मज़ार को मानते हैं, इधर देखिएगा तो काली माँ है जो हिंदू लोग मानते हैं, नट बाबा है जिन पर लंगोटा चढ़ाया जाता है, लंगोटा भी चढ़ाया हुआ है, नीचे फूल भी रखी हुई है और खूबसूरत सा मंदिर है।
हाँ यहीं के हैं।
ये तीनों चीज़ कितना दिन से है?
पैंतीस साल से।
पैंतीस साल से।
हाँ।
यानी लोग यहाँ पूजा भी करते हैं, मज़ार पर चादर भी चढ़ाते हैं और नट बाबा की भी पूजा।
हाँ हाँ नट बाबा का पूजा होता है हमेशा।
अच्छा क्या सब होता है? जैसे भूत प्रेत किसी को धर लिया, वो आते हैं यहाँ,
हाँ भूत प्रेत धर लीजिए तो सब आते हैं।
और क्या सब होता है?
यहाँ काँटा उटा निकालते हैं सुइया तुइया सुइया तुइया निकालते हैं।
यानी जो भी डैन जोगिन जितने भी जादू टोना सब करते हैं, सबका इलाज होता है, माता जी इलाज करती हैं।
हाँ हाँ झाड़ू टोना हाँ यह माता जी इलाज करते
तो देखिए माता जी को दिखाइएगा एक बार और। देखिए आपके दूर में दो तस्वीर है, कौन कौन भगवान की मूर्ति है? एक तो काली माँ है, एक
एक बिसहर माता है।
ओ, नाग साहब को लिए हैं, दुर्गा जी नाग साहब को हाथ में लिए हैं, बिसर माता कहा जाता है।
हाँ हाँ बिसहर माता है। हाँ।
तो देखिए तुलसी भी है, तुलसी का भी पेड़ भी है। और यहाँ देखिएगा ध्वजा कहते हैं इसको ना, और वो जो झंडा लगा है ध्वजा कहा जाता है।
बजरंग बली। बजरंग बली कहता है।
बजरंग बली का भी है। और त्रिशूल भी दिखाइए, देखिए त्रिशूल भी है। ये वही जगह है जहां अगर आप बीमार पड़ते हैं, जहां अगर आपको भूत प्रेत कुछ भी लगता है तो आप आइए इस चौखट पर, आप आइए इस नट बाबा के यहाँ पर, आपका इलाज हो जाएगा। न जाने कितने लोग यहाँ से ठीक हो गए। मज़ार भी दिखाइए, कितने लोग ठीक हो गए यहाँ आकर। माता जी बहुत, पैंतीस साल से है तो लोग आ ही रहे हैं पैंतीस साल से।
बहुत ठीक हो गया बहुत बहुत ठीक है। हाँ बहुत आरो धीरे धीरे बढ़बे करै छथिन।
भीड़ भीड़ बढ़ता जा रहा है।
हाँ भीड़ बढ़ता जाता है।
देखिए दोस्तों भीड़ कंटिन्यू बढ़ रही है लोगों की, लोग आ रहे हैं, पूजा पाठ कर रहे हैं, भूत प्रेत भगा रहे हैं। भगाने के बाद नट बाबा को फूल चढ़ाते हैं, उधर मज़ार पर चादर चढ़ती है, इधर आरती भी होती है। तो यही वो जगह है समस्तीपुर का जहां भूत प्रेत का इलाज किया जाता है, जहां भूत प्रेत को भगाया जाता है। अगर आप परेशान हैं तो उसको भी यहाँ ख़त्म किया जाए।